दोस्तों, कोई म्यूजिक डायरेक्टर किसी गाने के लिए किसी सिंगर को प्लान करे, मगर फिर किसी दूसरे सिंगर से उस गाने को रिकॉर्ड करा दे तो समझ में आता है। मगर कोई म्यूजिक डायरेक्टर किसी सिंगर से पहले किसी गाने को रिकॉर्ड कराए, फिर जब गाना वो लोगों के बीच में आए तो किसी और सिंगर की आवाज में आए तो बात अलग हो जाती है। नमस्कार, मैं महेश कोहली bollywood sangeet ke safar se। दोस्तों, 1957 में एक फिल्म आई थी जिसके गाने काफी पॉपुलर हुए थे। वो गाने इतने पॉपुलर हुए थे कि जो उस फिल्म के म्यूजिक डायरेक्टर थे उससे पहले वो बी सी ग्रेड की फिल्मों में काम कर रहे थे, धार्मिक फिल्मों में काम कर रहे थे, मगर इस फिल्म के गानों के बाद उन्हें एक मकाम मिला, एक बड़ा नाम मिला। जी हाँ, ये फिल्म थी भाभी। इसके गाने काफी पॉपुलर हुए। चल उड़ जा रे पंछी, चली चली रे पतंग मेरी चली रे। इसके म्यूजिक डायरेक्टर थे चित्रगुप्त। चित्रगुप्त को इस फिल्म के गानों ने काफी ऊंचा नाम दिया, ऊंचा मकाम दिया। उससे पहले वो बी सी ग्रेड की फिल्मों में काम कर रहे थे या धार्मिक फिल्मों में वो संगीत दे रहे थे। तो आज मैं जिस गाने के बारे में बात कर रहा हूं वो गाना है रफी साहब की आवाज में जो मशहूर है, पॉपुलर है, अमर है, चल उड़ जा रे पंछी। बहुत कम लोगों को पता है कि ये गाना Talat Mahmood साहब की आवाज में पहले रिकॉर्ड किया गया था। ये गाना रफी साहब की आवाज में मशहूर है, लोगों के बीच में रफी साहब की आवाज में था, मगर लोगों को तब पता चला जब कुछ साल पहले एचएमवी ने Talat Mahmood साहब वाला वर्जन लोगों के बीच में लेकर के आया, उसको रिलीज किया एचएमवी ने। अब इसकी क्या वजह रही होगी, क्यों चित्रगुप्त ने पहले Talat Mahmood साहब से गवाया फिर दोबारा रफी साहब से गवाया, ये किसी को नहीं मालूम। आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और किस्से के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया।